आरजेडी ने पूरी रणनीति बदल ली है, इसको मुझे लगता है दर्शक हमारे जानना भी चाहेंगे। आपने एक और बात बताई कि सीटों के बंटवारे को लेकर जो उलझन चल रही चली रही है आरजेडी में भी, मगर उन्होंने अपना प्लान तैयार कर लिया है किस तरीके से वो कैंडिडेट घोषित करेंगे। ये फेज वाइज हो सकता है, इसके पीछे क्या रणनीति है?
देखिए, एक बात बहुत साफ है कि सात चरण में चुनाव होना है और जब सात चरण में चुनाव होता है तो नामांकन की प्रक्रिया भी अलग अलग, उसकी अंतिम तिथि अलग अलग समय में होती है।
जी। जी।
अब मान लीजिए कि पहले चरण में जिन जगहों पे चुनाव होना है तो उसकी नाम उसका नामांकन पहले होगा।
बिल्कुल।
तो आरजेडी ने फेज वाइज डिक्लेरेशन की सोची है कि फेज वाइज हम तय कर लें कि कौन कहां से लड़ेगा, और जहां पे आरजेडी को कोई कंफ्यूजन नहीं है वहां पे आरजेडी पहले से डिक्लेयर कर दे रहा है।
हम्म। जी। बिल्कुल।
तो कुछ सीटों पर तो आरजेडी ने डिक्लेयर कर दिया है, जैसे जमुई है, जमुई में आरजेडी के उम्मीदवार डिक्लेयर्ड है। समस्तीपुर है, बीके रवि लड़ेंगे, ये डिक्लेयर्ड है, लगभग अंडरस्टूड है, कांग्रेस से लड़ेंगे बीके रवि।
जी।
सारण से रोहिणी आचार्य लड़ेंगी, ये डिक्लेयर्ड है। तो इस तरीके से बहुत सारी, जमुई से कौन लड़ेगा ये डिक्लेयर्ड, एक महिला लड़ेंगी, रविदास समाज की है, ये लगभग डिक्लेयर्ड माना जा रहा है। लेकिन वैसी कई सीटें जो कि अलग अलग फेज में है और वहां पेच फंस सकता है, वहां की सीटें आरजेडी अभी डिक्लेयर नहीं कर रही।
हम्म। जी।
जैसे शिवहर है तो शिवहर की सीट आरजेडी अभी डिक्लेयर नहीं करेगी, पहले एनडीए का लिस्ट देख लेगी, उसके बाद डिक्लेयर करेगी, क्योंकि एनडीए के लिस्ट के बाद एनडीए में क्या असंतोष होता है, उस असंतोष पे आरजेडी खेलने की कोशिश करेगी।
हम्म। हम्म। जी।
जैसे शिवहर से सिटिंग सांसद रमा देवी है, उनको टिकट नहीं मिलता है तो आरजेडी रमा देवी के को पकड़ेगी कि आप आइए, आप चुनाव लड़िए।
जी।
काराकाट उपेंद्र कुशवाहा को जाता है तो महाबली सिंह पे डोरा डालने की कोशिश आरजेडी करेगी कि महाबली सिंह आप मेरे तरफ आइए।
हम्म। हम्म।
इस तरीके से आरजेडी ने एक फैसला किया है कि फेज वाइज हम नामों की घोषणा करेंगे, और उसका सिर्फ और सिर्फ पर्पस ये है कि चूंकि एनडीए में कई दल हैं और कई दल हैं तो उनमें आपसी समन्वय कायम करना आसान नहीं है, असंतोष होगा ही होगा, और उसी असंतोष पे हमें राजनीति करनी है।
हम्म। जी। हम्म। जी। हम्म। हम्म।
और इसलिए आरजेडी ने एक सोची समझी रणनीति बनाई है कि कुछ सीटें जहां पर कोई दिक्कत नहीं है, जैसे उजियारपुर से आलोक मेहता लड़ेंगे जो कि महागठबंधन सरकार में मंत्री थे, बड़ी साफ सुथरी छवि है उनकी, कुशवाहा समाज से ही आते हैं, मैंने आपको बताया जो चार उम्मीदवार की, की के नाम की बात कर रहा था मैं।
जी। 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 जी।
आप सोचिए आलोक मेहता किन के खिलाफ होंगे, तो गृह राज्य मंत्री आ, जो है नित्यानंद राय उनके खिलाफ होंगे।
जी।
अब नित्यानंद राय भी युवा नेता हैं, तेज तर्रार नेता हैं, संघ का पृष्ठभूमि है, एबीवीपी का पृष्ठभूमि है, वो विधायक रह चुके हैं। कहा जाता है कि लालू प्रसाद जब पीक पे थे तो उनके रथ को उन्होंने रोक लिया था, लाल कृष्ण आडवाणी की सभा करा दी थी और लाल कृष्ण आडवाणी के रथ को रोकने के लिए पूरा प्रशासन लगा हुआ था, वो प्रशासन से भिड़ गए थे। तरह तरह की कहानी उनके बारे में कही जाती है।
जी।
फाइटर हैं, चुनाव लड़ना जानते हैं, लगातार जीते हैं, पूर्व प्रदेश अध्यक्ष रहे हैं, पर उनके खिलाफ आरजेडी किसको उतार रही है? तो आलोक मेहता को उतार रही है।
हम्म।
आलोक मेहता का भी इमेज बेहतर है, कुशवाहा समाज से आते हैं, मंत्री थे, तो आप समझ सकते हैं लालू प्रसाद के करीबी हैं। ऐसे में वहां जो यादव और साथ ही साथ कोयरी समाज का जो वोट है, कौन किसमें कितनी सेंधमारी कर पाता है, मोदी इफेक्ट किस हद तक काम करता है, तमाम चीजें जीत और हार का फैसला कर सकेंगे।
जी।
लेकिन वहां पर मैंने आपको बताया कि वो, ये उम्मीदवार पहले से डिक्लेयर्ड है, लेकिन जहां जहां पर मामला है कि यहां से मामला फंस सकता है, वहां के उम्मीदवार को आरजेडी अब सीटें दे सकती है, इसकी पूरी संभावना है।
हम्म। जी।
इसीलिए आरजेडी ने फेज वाइज डिक्लेयर किया है कि फेज वाइज हम उम्मीदवारों की घोषणा करेंगे।
बिल्कुल। तो चुनाव की घोषणा हो चुकी है, 19 अप्रैल से पहले चरण का चुनाव शुरुआत हो जाएगी। बिहार में सात चरणों में चुनाव होना है, तो आरजेडी की स्ट्रेटजी पंकज जी ने बताई कि चरण वाइज डिक्लेयर करने की हो सकती है।